दोस्तो क्या होगा अगर गोरिले और सेर की आपस में लड़ाई हो जाए तो कौन जीतेगा? ये जानने से पहले हम इन दोनों जानरों के ताकत के बारे में जानेंगे सेर की जबले की बाइट फोर्स 650 PSI होती है जबकि गोरिले की बाइट फोर्स सेर की तुलना में दोगुना होती है इसका बाइट फोर्स 1300 PSI होता है दोस्तो सेर के पास बहद नुकिले पंजे और नुकिले दात होते हैं जिसे वो हत्यार के तौर पर इस्तिमाल करता है सेर के सामने के दातों की लंबाई चार इन से भी जादा होती है अगर सेर अपने दातों को एक बार सिकार की गरदर पे फसा दे तो वो उसकी जान लेकर ही छोड़ता है जबकि गोरिले लड़ाई के वक्त अपने जब अज़स्त घुसों का इस्तमाल करता है आपको बता दे कि गोरिले के एक पन से सेर की रिल की हड़ी भी तूट सकती है गोरिले की काटने की सकती सेर की तुलना में कई ज़ादा है सेर लड़ाई तो बड़ी तेजी से करता है मगर लड़ाई के तीन से चार मेंट बाद वा ठक भी जाता है लेकिन गोरिला कई घंटे तो अग मिना थके लड़ सकता है लेकिन दोस्तों सिर और गोरिला का सामना आम तोर पर नहीं होता क्योंकि इनके रहने के इलाकी अलग-अलग है सिर जहां सुखे रगिस्तान में रहना पसंद करते हैं वहीं गोरिला पहारी वर्सावन में पाई जाते हैं अगर इन दोनों कामना सामना हो जाए तो कौन जीतेगा कमेंट में बताएं और इसी तरह के वीडियो देखने के लिए हमार चैनल को सब्सक्राइब जरू करें